Hi, I am Sushmita Banerjee. दोस्तों, दो दिन पहले independence day थी और जिनके वजह से हमें फ्रीडम मिली, अगर हम उनके बारे में बात ना करें तो गलत होगा। वैसे तो कई सारे क्रांतिकारियों ने देश को आज़ादी दिलाने में मदद की और आज हम उनमें से एक को लेके बात करेंगे जो है netaji, और उनकी कुछ क्वालिटीज़ हम सीखने की भी कोशिश करेंगे। पिछली बार मैंने video बनाई थी कि पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर में से बेस्ट टाइम कौन सा है, आप चाहो तो जाके देख सकते हो। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। Subhas Chandra Bose पढ़ाई में बहुत ही अच्छे थे और काफ़ी इंटेलिजेंट थे। वो प्रेसिडेंसी कॉलेज में भी पढ़े थे और आईसीएस की पढ़ाई के लिए लंदन गए थे। वहाँ पे उनको चार साल पढ़ना था, जो कि उन्होंने सात महीने में कंप्लीट कर दिया और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में अंग्रेज़ों को भी पीछे छोड़ के फोर्थ रैंक पे आ गए। तो आप अंदाज़ा लगा ही सकते हो कि वो कितने अच्छे थे पढ़ाई में। तो उनसे हमें सीखना चाहिए कि we should be good in study. तो netaji को इतना अच्छा नौकरी मिलने के बाद भी उन्होंने छोड़ दिया। क्यों? क्योंकि देशभक्ति का जुनून जो सर पे सवार था, वो हम भारतीयों की सेवा करना चाहते थे, देश को आज़ादी दिलाना चाहते थे। तो इसलिए वो लंदन छोड़ के इंडिया आ गए, क्योंकि उनको पता चल गया था कि उनका असली मकसद क्या है। So we should find our real goal. ये तो सबको पता है netaji कितने अच्छे लीडर थे। जब चुनाव हुई थी तो वो ही जीते थे और सारे के सारे लोग उनको ही मानते थे। और उनमें एक खास बात ये थी कि वो बड़ी दूर का सोचते थे, प्रेजेंट को देख के फ्यूचर को भाप लेते थे। हिटलर जैसे नेता को भी उन्होंने प्रभावित कर दिया और आज़ाद हिंद फौज भी उन्होंने बनाई। So we should have the vision of future. Netaji भेदभाव में बिल्कुल भी बिलीव नहीं करते थे, ना कोई धर्म का भेदभाव और ना कोई जेंडर का। रविंद्रनाथ टैगोर का जन गण मन सॉन्ग को netaji ने ही पहले अप्रूवल दी थी हमारे नेशनल एंथम के लिए। netaji ने ही पहली बार लड़कियों की फौज बनाई थी। और तो और पाकिस्तान और बांग्लादेश के लोग और नेता भी उनको ही मानते थे, क्योंकि वो सबको एक नज़र से देखते थे। So We should believe in equality. Netaji जब कॉलेज में थे तो एक अंग्रेज प्रोफेसर इंडियंस को मारा करते थे विदाउट एनी रीज़न। तो netaji ने उनके खिलाफ कंप्लेन की, विद्रोह की और उनके इसी रेवोल्यूशनरी मनोभाव की वजह से उनको कॉलेज से निकाला गया। और जब उनको एक लास्ट चांस दिया गया था और सॉरी बोलने को कहा गया तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया। तो इससे क्या सीखना चाहिए? Choose the path of truth. Netaji का एक कोट है, remember that the greatest crime is to compromise with injustice and wrong. तो आज का video यही ख़त्म करते हैं। video इंस्पिरेशनल लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट ट्यूसडे और सैटरडे को। Good bye and stay motivated.